हेलो दोस्तों, नमस्कार सभी को। I am Nikhil Jain, part of Pratiyogita Mantra team. तो देखिए, आज मैं एक आपके लिए टाइप लेके आया हूँ, क्या प्रोपोर्शनेट। प्रोपोर्शनेट का मतलब हम हिंदी में समझे तो समानुपाती, नाम ही क्लियर कर रहा है समान अनुपात, जिसमें दोनों साइड समान अनुपात होते हैं और समानुपाती होते हैं। और इस तरह के क्वेश्चन railway group d और ntpc एग्जाम्स में काफ़ी पूछे गए हैं। अभी जो ntpc एग्जाम हुआ था सीबीटी वन, उसमें भी पूछा गया था इस टाइप के क्वेश्चन। तो इसका कंसेप्ट अच्छे से क्लियर कर लेते हैं। देखिए, समान अनुपात का मतलब क्लियर हो रहा है मुझे, समान अनुपात यानी कि अगर इस साइड ए रेशो बी लिखा हुआ है तो दूसरी साइड भी क्या होगा, ए रेशो बी होगा। और समानुपाती के लिए हम क्या करते हैं, डबल रेशो यूज करते हैं। सिंबल क्या होता है, ये वाला, दो बार रेशो लगा दो कि समान अनुपाती। जैसे मान लो अगर इस साइड लिखा हुआ है टू बाई थ्री, तो इस साइड भी क्या होगा, टू बाई थ्री होगा, तभी तो दोनों क्या होंगे, इक्वल रेशियोज होंगे। अब टू थ्री को चेंज करके मैं कुछ और कर सकता हूँ। अगर दोनों को मैं किसी कॉमन नंबर से मल्टीप्लाई कर दूँ, फॉर एग्जाम्पल मान लो इसको क्या दूँ मैं बीस, इसको क्या दूँ मैं तीस, और इस तरफ लिख दूँ दो तीन, तो बात तो अभी भी एक ही है, है तो दोनों अभी भी इक्वल रेशो में ही है, क्योंकि इसको जब मैं काटूंगा बाद में ये दो तीन ही तो देगा मुझे। अब मैं दो तीन की जगह आपको इस तरफ, इस तरफ लिख दूँ मान लो सोलह और चौबीस, और इस तरफ है लेफ्ट साइड में क्या है two by three, two is to three, और राइट साइड में क्या सोलह और चौबीस। अभी, अभी भी ये सेम ही है, क्योंकि जब इसको काटूंगा मैं ये मुझे क्या देंगे, दो तीन देंगे, उस तरफ भी दो तीन और इस तरफ भी दो तीन है। तो हुआ क्या, और यहाँ से एक चीज़ और देखो, अब मतलब ए चार नंबर बोल रहा हूँ मैं, ए बाई बी और ये सी बाई डी, अगर ये इक्वल रेशो में है तो इनकी मल्टीप्लाई सेम होगी, यानी कि ए डी की मल्टीप्लाई हमेशा किसके इक्वल होगी, बी और सी के। अगर मैं सीक्वेंस में नंबर लिखता हूँ ए बी सी डी, तो मैंने क्या कहा, ए और डी की मल्टीप्लाई यानी फर्स्ट नंबर की और लास्ट नंबर की मल्टीप्लाई, सेकंड नंबर की और थर्ड नंबर की मल्टीप्लाई क्या होगी, सेम होगी, यानी बीच वालों की मल्टीप्लाई और लास्ट वालों की मल्टीप्लाई सेम होती है जब ये प्रोपोर्शनेट होते हैं। तो एग्जाम में क्वेश्चन कैसे पूछता है, तो देखिए जैसे मान लो हमें दे दें फाइंड the fourth proportionate, चौथा समानुपाती निकालना है किसका, कोई भी नंबर दे देंगे मैं टू थ्री एट, अपने पास तीन नंबर है दो तीन और आठ, हमें चौथा समानुपाती निकालना है। तो देखो भाई यहाँ लिख लिया मैंने दो, ये लिख लिया मैंने तीन, फिर लिख लिया आठ, और ये मैं एक्स है जो मुझे निकालना है। तो अभी अभी मैंने पढ़ा बीच वालों की मल्टीप्लाई और लास्ट वालों की मल्टीप्लाई क्या होती है, सेम होती है। तो क्या सकता हूँ दो एक्स बराबर होगा चौबीस के, तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी चौबीस डिवाइड में दो यानी कि बारह। चौथा समानुपाती सभी निकाल लेंगे। उसके बाद क्या आ जाता है थर्ड समानुपाती, तीसरा समानुपाती निकालना है। जैसे मान लो मैं मुझे कह दें find the third proportionate of four six, दो नंबर दे दिए चार और छः, मुझे निकालना है तीसरा प्रोपोर्शनेट। तो ऐसे क्वेश्चन में हम क्या करते हैं, चार और छः, दो है नंबर अपने पास, ये छः का रिपीटिशन हो जाता है, यहाँ भी क्या आएगा, छः आएगा। और चौथा अगर मुझे निकालना है ये, तो क्या होगा, इनकी मल्टीप्लाई और इनकी मल्टीप्लाई सेम होती है, तो मुझे क्या मिल जाएगा, छत्तीस मिल जाएगा चार एक्स के बराबर, और एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, छत्तीस डिवाइड में चार कह लो नौ, या फिर क्यों कह लो, अगर पहले वाले की बात करूँ मैं, चार नंबर, तीन नंबर दे रखे होंगे मुझे ए बी सी, तो जो अपना फोर्थ प्रोपोर्शनेट होगा वो क्या होगा, बी सी डिवाइड में ए, और यहाँ पर मान लो मेरे पास दो नंबर दे रखे होंगे थर्ड प्रोपोर्शनेट के लिए ए और बी, तो जो अपना आंसर होगा वो क्या होगा, बी स्क्वायर डिवाइड में ए, यानी सेकंड टर्म का स्क्वायर करके फर्स्ट टर्म से डिवाइड कर दो। अब थर्ड प्रोपोर्शनेट भी हो गया, फोर्थ प्रोपोर्शनेट भी हो गया। अब हमें निकालना पड़ जाए मीन प्रोपोर्शनल, तो मीन प्रोपोर्शनल कैसे निकालते हैं, मीन प्रोपोर्शनल या फिर यूँ कह लो मध्य समानुपाती, ठीक है। ये ये कैसे निकाला जाता है, मिडल टर्म है तो दो नंबर हमें दे रखे होंगे, उसका हम क्या कर देंगे, स्क्वायर रूट कर देंगे मल्टीप्लाई करके। जैसे मान लो मैं आपको कह दूं find mean proportional of twelve three, दो नंबर है बारह और तीन, इसका मीन proportion निकालना, तो आप क्या करोगे, बारह की मल्टीप्लाई तीन से और सारे का स्क्वायर रूट, यानी कि छत्तीस का स्क्वायर रूट छः, ठीक है। तो I hope सभी को क्लियर हो गया होगा तीनों प्रोपोर्शनल। सबसे पहले मैं बात करूं फोर्थ प्रोपोर्शनल, तो फोर्थ प्रोपोर्शनल कैसे निकलेगा, बी सी की मल्टीप्लाई ए से कर देंगे, थर्ड प्रोपोर्शनल बी का स्क्वायर डिवाइड में ए कर देंगे, और मीन प्रोपोर्शनल तो हम क्या कर देंगे, ए मल्टीप्लाई बी करके उसका स्क्वायर रूट कर देंगे। क्लियर है तीनों के तीनों प्रोपोर्शनल। अब इसके अलावा एग्जाम में और क्या पूछ लिया जाता है तो वो देखिए, जैसे मान लो क्वेश्चन आ जाएगा, आपके पास चार नंबर दे देंगे, नौ, पंद्रह, इक्कीस और इकतीस, ये चार नंबर है, और जब इसमें x जोड़ेंगे, when x add to each, हर एक टर्म में जब x add कर देंगे तो ये नंबर क्या हो जाएंगे, प्रोपोर्शनल हो जाएंगे, number will be in proportion. ठीक है, यहाँ तक क्वेश्चन पूछ लेंगे, मीन प्रोपोर्शनल निकालना है किसका, थ्री एक्स माइनस टू और फाइव एक्स प्लस फोर का। वीडियो को पॉज कीजिए और ट्राई कीजिए, फिर मैं बताऊंगा कैसे करना है। I hope आप लोगों ने वीडियो पॉज कर ली होगी और ट्राई किया होगा। देखिए, कहने का मतलब है अपने पास नौ है, एक नंबर पंद्रह है, एक नंबर इक्कीस है और एक नंबर इकतीस है, चार नंबर है। इन्होंने कहा हर एक नंबर में मैं एक्स जोड़ूंगा और जैसे ही मैं एक्स जोड़ूंगा ये नंबर क्या हो जाएंगे, प्रोपोर्शनल हो जाएंगे, यानी कि इक्वल रेशियो हो जाएगा दोनों साइड, लेफ्ट और राइट साइड में। अब इसके ऐसे क्वेश्चंस को हम क्या ऐसे करेंगे, यहाँ लिख लो चार नंबर, नौ, पंद्रह, इक्कीस, इकतीस। पहले ही दो टर्म का डिफरेंस लो, नौ और पंद्रह का डिफरेंस छः, आखिरी दो टर्म का डिफरेंस लो, इक्कीस और इकतीस का डिफरेंस दस, दो से काट लो, दो से काटा तीन, दो से काटा पाँच, रेशियो कितना आ गया तीन और पाँच का। जो पाँच है इस पाँच को पहली टर्म से मल्टीप्लाई करो, यानी कि पाँच की मल्टीप्लाई होगी नौ से, और इस तीन की मल्टीप्लाई करो दूसरी टर्म से, इस इक्कीस से, तो तीन की मल्टीप्लाई होगी इक्कीस से। इन दोनों को माइनस कर दो और डिवाइड में जो रेशियो लिखा है उसको माइनस कर दो, यानी तीन माइनस पाँच, नौ पाँच पैंतालीस, इक्कीस तिया तिरसठ, पैंतालीस और तिरसठ कितना बचेगा, माइनस का अठारह, नीचे क्या बचेगा माइनस का दो, तो आंसर कितना आएगा नाइन, यानी एक्स की वैल्यू नाइन आएगी। जैसे ही मैं एक्स को नाइन रखूंगा इक्वल proportion में हो जाएंगे। ट्राई करते हैं, नौ और नौ अठारह, पंद्रह और नौ चौबीस, इक्कीस और नौ तीस, इकतीस और नौ चालीस। यहाँ से काटूंगा तो दस से कटेंगे तीन चार देंगे, इस साइड से छः से काटूंगा तो ये भी मुझे तीन और चार देंगे। तो देखो दोनों साइड सेम रेशियो आ गया, तो एक्स की वैल्यू क्या आ गई नाइन। लेकिन क्वेश्चन यही खत्म नहीं होता, इन्होंने कहा कि मीन proportion निकाल लो तीन एक्स माइनस दो का, तीन एक्स माइनस दो, नौ रख दो, तीन गुना नौ सत्ताईस, सत्ताईस में से दो गया पच्चीस, और पाँच एक्स प्लस चार, पाँच गुना नौ पैंतालीस प्लस चार उनतालीस, मुझे पच्चीस और उनचास का मीन proportion निकालना, तो आंसर क्या होगा पाँच इंटू सात यानी कि थर्टी फाइव। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा थर्टी फाइव। आई होप आप लोगों को चीज़ें समझ आई होगी। और अगर आप भी railway group D, NTPC या किसी और कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy Plus ज्वाइन कर सकते हैं और मेरे बैचेस को अटेंड कर सकते हैं। और अगर आप किसी जैसे Unacademy Plus पर नहीं हो तो Unacademy Plus का प्लान ले सकते हैं। प्लान लेने के लिए आपको कुछ नहीं करना, डिस्काउंट के लिए आपको कोड लगाना है PMYT। जैसे आप डिस्काउंट कोड लगाएंगे PMYT आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। प्लस जो है डिस्काउंट कोड है PMYT सभी कैटेगरीज पे अप्लाई होता है, भले ही वो UPSC हो, बैंक्स हो, RAILWAYS हो, या कोई स्टेट PCS एग्जाम हो, कोई डिफेंस के एग्जाम हो, UGC NET, IIT JEE, NEET या और कोई भी एग्जाम जो Unacademy Plus पर जिसके लिए कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी होती है, उन सभी में आपको डिस्काउंट के लिए क्या यूज़ करना है PMYT। जैसे आप डिस्काउंट कोड लगाएंगे PMYT आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। तो चलिए बाकी फिर क्लासेस में एनरोल कर लीजिए, मिलेंगे आपसे क्लासेस में, तब तक के लिए अलविदा, टेक केयर, बाय बाय।